हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Tartary पोएम की जो ना समरी करेंगे। इससे पहले हम लाइन टू लाइन ट्रांसलेशन कर चुके हैं, स्टेंजाज की एक्सप्लेनेशन कर चुके हैं, तो आज हम इसकी समरी पढ़ेंगे, ठीक है। Walter de la Mare is a great poet of childhood and dreamland. Both childhood and dreamland are connected with each other. So students, Walter de la Mare जो है ना वो बचपन और तसव्वुराती दुनिया का शायर है। बचपन का ज़माना और तसव्वुरात का ज़माना आपस में बाहम राबत रखते हैं, यानी कि उसने अपने चाइल्डहुड और ड्रीम लैंड को ना, ड्रीम्स को कनेक्ट कर दिया आपस में, यानी कि वो अपने बचपन में ही रह रहा है अभी तक। He has a romantic bent of mind, यानी कि उसका ज़हनी रुझान जो है ना वो रोमांटिक है, वो रोमांटिकली चीज़ों को देखता है। Like all romantic poets he escapes into an ideal and longed for world. तमाम रोमांटिक पोइट्स की तरह वो भी एक तसव्वुराती और ख्वाहिश पर मबनी दुनिया में राह फ़रार अख्तियार करता है। It has always been a desire of man to consider himself all powerful and mighty to attain power. यानी इंसान की ये अज़ली ख्वाहिश रही है कि वो अपने आप को ताकतवर और ज़बरदस्त इंसान के रूप में देखना चाहता है। इंसान चाहता है कि वो कि वो सबसे ज़्यादा पावरफुल हो, उसके पास तमाम पावर्स हों। He uses all means foul or fair to gain endless power. The poet are sensitive people. अच्छा जी, इंसान ताकत हासिल करने के लिए जायज़ नाजायज़ ज़राए दोनों ही इस्तेमाल करता है। शायर लोग हसास होते हैं, बहुत सेंसिटिव होते हैं। They do not have the skill and art to attain power and derive pleasure out of uh, this image of glory. वो सिर्फ तसव्वुरात में अपने आप को ताकतवर समझते हैं, शान और शौकत के इस तसव्वुर से वो खुशी हासिल करते हैं। जस्ट इमेजिनेटिव वर्ल्ड में शायर लोग चले जाते हैं। इनके पास ना दुनिया में ताकत हासिल करने के ना ज़राए होते हैं और ना ही कोई हुनर होता है। जस्ट वो इमेजिनेट इमेजिन करके खुद को पावरफुल समझते हैं जस्ट, ठीक है, और ताकि उनको उससे खुशी मिले। सो, इस पैराग्राफ में ना हमने ये ज़रूरी पैराग्राफ है लिखना, इसमें हम राइटर की नेचर लिखते हैं। इसमें तमाम नेचर के बारे में बताया गया है। जो रोमांटिक राइटर्स होते हैं ना, जो ड्रीम पर लिखते हैं, तो उनकी नेचर क्या ना, इसमें हमने वो डिस्कस किया है। Walter de la Mare also dreams of having great powers after becoming the lord of Tartary. The poem is figment of poet's imagination. The poem is journey into the realm of imagination. तो स्टूडेंट्स, वाल्टर डेला मेयर जो है ना वो भी आ, क्या कहते हैं, ड्रीम में चाहता है कि उसके पास पावर्स हों, वो और वो टार्टरी जो है उसका किंग हो, ये उसका एक ड्रीम है, ठीक है, इमेजिनेटिव लैंड है जो जो, जो इसका वो ड्रीम करता है, ख्वाहिश करता है जस्ट, ठीक है। The poem is the figment of poem poet's imagination. ये पोएम जो है इसमें पोइट्स की इमेजिनेशन का एक टुकड़ा मिलता है। ये सिर्फ शायर के तसव्वुर का एक टुकड़ा है। नज़म तसव्वुरात की दुनिया में एक सफ़र है बस।
The poem is romantic in its essence. The land of Tartary has been painted by the poet with various attractive and sensuous images. ये नज़म जौहरी एतबार से एक रोमांटिक नज़म है, लेकिन शायर ने टार्टरी की सरज़मीन को हिस्सियाती और पुरकशिश तसव्वुरों से खूब मुज़य्यन किया है। कि उसने टार्टरी की सरज़मीन को अपने तसव्वुर से बहुत अच्छा सजाया है। He imagines himself the lord of land rich with all worldly resources. वो अपने आप को इस सरज़मीन का बादशाह तसव्वुर करते हैं। ये सरज़मीन हर किस्म के ज़राए से माला माल है। Like all the ancient kings, he longs to uh, have a have an ivory bed and throne of beaten gold. His court will be attended by peacocks. The peacocks will walk and dance in his court. Fishes will swim in his pools and tigers roar in his forests. In this way, he longs to rule not only over men but over animal and beasts also. He wants to be the monarch of all he surveys. अच्छा जी, वो चाहता है कि पुराने बादशाहों की तरह वो हाथी के दांत के बिस्तर और सोने के ताज को हासिल करना चाहता है। वो चाहता है कि मोर उसके दरबार में रक्स करें और उसे सजाएंगे, मछलियाँ तालाबों में तैरती हुई नज़र आएंगी, जंगलों में शेर दहाड़ेंगे, गरजेंगे और इस तरह उसकी हुक्मरानी सिर्फ लोगों पर ही नहीं बल्कि उसकी हुक्मरानी जानवरों जानवरों पर भी होगी। वो इस सरज़मीन में जहाँ तक निगाह जाएगी उसका बादशाह होगा। यानी कि वो चाहता है कि इस सरज़मीन में वो जहाँ जहाँ देखे हर तरफ जो है ना उसके हुक्म को माना जाए और हर तरह हर जगह का वो ख़ुद को बादशाह कंसीडर करता है। Like all royal and lofty kings of the past, he wants to enjoy all the comforts of life. अच्छा जी, वो माजी के तमाम शाहाना और पुरवकार बादशाहों की तरह ज़िंदगी की तमाम आसाइशों से लुत्फ़ अंदोज़ होगा। ये भी उसकी एक ख्वाहिश है कि वो चाहता है जितने भी एंशिएंट किंग है ना वो उनकी तरह ज़िंदगी गुजारे, सेम एज it is जैसे उनकी हुक्मरानी थी। नेक्स्ट देखते हैं। He wishes to eat his meal with the announcement of a bugle. In the evening his palace will be illuminated with lamps yellow as honey and red as wine. He longs to enjoy the charming notes of music in the evening. अच्छा जी, वो चाहता है कि कोई म्यूज़िक बजा करे जिस जो उसको खाने के लिए इनवाइट करे। फिर शाम को वो चाहता है कि उसका जो महल है वो शहद की मानिंद जर्द और शराब की मानिंद सुर्ख रोशनियों से जगमग करेगा। शाम को मौसीकी के सहर कुन नगमों से दिल बहलाएगा। तो वो चाहता है कि इवनिंग में उसका जो है बार इस तरह से हो। As a lord of Tartary, the poet longs to wear gorgeous dress decorated with jewels. Jewels will be white, uh, gold and green color, and they will be clustered thick as seed. In the morning, he would put on his royal robes with a sword in his belt.
His carriage will be driven by seven zebras through dark glades of Tartary. अच्छा जी, टार्टरी के बादशाह होने की हैसियत से वो शानदार लिबास पहनेगा जिसमें हीरे और जवाहरात टांके होंगे, ठीक है। ये हीरे जवाहरात सफ़ेद, सुनहरी और सब्ज़ रंग के होंगे और ये उसके कपड़ों में इस तरह जुड़े होंगे जैसे बीज जैसे बीज होते हैं। सुबह को वो अपना शाहाना लिबास पहनेगा और उसकी पेटी में एक तलवार जड़ी हुई होगी। टार्टरी के जंगलों में सरसब्ज़ दरख्तों में एक गाड़ी सात ज़ीब्रा खींच कर ले जाएंगे और वो ज़ीब्राज उसे घने जंगलों की सैर करवाएंगे और पूरे टार्टरी की सैर करवाएंगे। नेक्स्ट देखते The poem is rich in imagery. The use of such colours colour words yellow as honey, red as wine add to the appeal of the poem. The romantic atmosphere of the poem has intoxicating uh, effect on the mind of the reader. The poem reminds us of Coleridge's famous poem Kubla Khan. अच्छा स्टूडेंट्स, ये नज़म में जो तस्वीरों से माला माल है, यानी कि जब हम नज़म पढ़ रहे होते हैं ना तो वैसी इमेजरी हमारे माइंड में क्रिएट हो रही है। इस तरह के रंगीन अल्फाज शहद की तरह जर्द और शराब की मानिंद सुर्ख नज़म के असर को दुबाला करते हैं। एक ब्यूटीफुल सा इफ़ेक्ट पैदा होता है नज़म में इन कलर्स की वजह से। नज़म का रोमानवी माहौल मदहोश कुन है, यानी कि इसमें बड़ा खूबसूरत सा इन्वायरमेंट हमें प्रोवाइड किया गया है। ये नज़म कॉलरिज की नज़म कुबलाई ख़ान की हमें याद दिलाती है, यानी कि इस नज़म ये नज़म जो है कुबला कुबलाई ख़ान की नज़म की तरह ही है, ठीक है, जो कि फ़ेमस पोइम है कॉलरिज की। सो स्टूडेंट्स, हमारी समरी एंड हो गई इस यूनिट की। Hope you will well understand this summary. Keep share it with your other friends.